यह देखिए दोस्तों आज हम अद्रक लेसून हरा मिर्ज का अचार बनाएंगे फिर चलिए फटा फट बनाना सुरू करते हैं यह हम थोड़ा सा अद्रक लिए हैं थोड़ा सा हरा मिर्ज थोड़ा सा लेसून फिर चलिए बनाना सुरू करते हैं स्थे पहले हम ये अधराक को छील लेंगे ये हम चाकू से ऐसे छील लेंगे कि यह देखिए हम मशीन लिए हैं इसमें हम मिर्चा अधराक लेसुन डाल के पीशेंगे यह मसीन बहुत अच्छी रहती है cycle पीशने से दरदरापन रहता है अभी अभी हम अचार बनाए हुए थे ये देखिए मसीन में लगा हुआ है इसमें हम लेसुन डालते हैं और हारा मिर्च और अद्रक अब इसको ऐसे पीशते हैं इसी तरीके से हम सारा पीश लेंगे यह देखिए सारा हम पीश लिए है किता अच्छा पीशा है दरदरा यह देखिए तेल हम गरम होने के लिए रख दिये हैं अब हम इसमें एक चम्माज धनिया पाउडर डालेंगे आदा चम्मक हल्दी और गैस को हम बंद कर देंगे त्थाइच मक गरम मसाला आप हम इसको भिला देंगे थोड़ा तो अमधी देंग World इसलिए घरम करते हैं कि ये चाहर चले आराम से खराब नहीं होता है अचार हुमारा और ट्बालत ही देंगे तॉ खराब मुझार रहता है ये देखिये अच्छा अचार हमारा बनके तयार हो गया है ये अचार ठंडी के मौसम में बहुत ही फायदा करता है फिर आप लोग जरूर बनाईए ये देखिए हम जार लिए हैं इसी में हम अचार भर के रख दे रहे हैं ये देखिए हम कांच के जार में भर के रख दिये हैं आप महीनों भर आराम से खा सकते हैं फिर आप लोग भी बनाईए घर में सबको खिलाईए वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो देखने धन्यवाद कांच कीजिए सब्सक्राइब दिया।